नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। बंगाल में अदानी ग्रुप से छीना पच्चीस हजार करोड़ का ताजपुर बंदरगाह प्रोजेक्ट। हरियाणा पंजाब में खालिस्तानी नेटवर्क से जुड़े अहम सुराग मिले। खालिस्तानी आतंकियों की तलाश में देश भर में चौदह जगह एनआईए का छापा। महाराष्ट्र में पानी की कमी से फसलें प्रभावित हुई, प्याज और दालें महँगी हो सकती है। हिंदुवादी नेताओं को निशाना बनाने की फिराक में थे आईएस आतंकी। डीप फेक सोशल मीडिया कंपनियों की बैठक आज। कनाडा के नागरिकों के लिए ई वीजा फिर शुरू। आतंकी मौलाना मसूद अजहर का भाई भारत में भर्ती कर रहा हमास के लड़ाके। उत्तराखंड हादसा, बारह दिन से टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों से मदद सिर्फ एक मीटर दूर। मजदूरों तक पहुँचे पाइप, खुशखबरी कभी भी। ओपन एआई कंपनी का नया बोर्ड, सैम ऑल्टमैन की चार दिन में वापसी, फिर बने सीईओ। जम्मू कश्मीर में आतंकियों से मुठभेड़ में दो कैप्टन समेत चार जवान शहीद। कलेक्टर की जानकारी के बिना वोट डलवाए गए। खंडवा में पोस्टल बैलेट से वोटिंग सत्रह के बजाय बीस को, सभी वोट रद्द। नीमच की सोया फैक्ट्री के मालिकों ने फर्जी फर्म से किया दो सौ करोड़ का फर्जी लेन देन। मुंबई हाई कोर्ट बोला, पेंशन बुनियादी हक, भुगतान से मना नहीं कर सकते। एनडीए से जुड़ने को तैयार पसमंदा की पीस पार्टी। शरणार्थियों पर नया बोझ, अफगान रिफ्यूजी से सत्तर हजार रुपए वसूल रहा पाक। शिजियांग के बाद देश भर में मस्जिदें बंद कर रहा चीन। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।